नमस्कार दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं वो है सहयोग का गुन यानि सहयोग की शक्ति जी हां हम दुनिया में आते हैं बड़े होते हैं और जीवनियापन करते हैं इन सभी गतिविधियों में हमें किसी न किसी के सहयोग की आवशक्ता रहती है और क्या-क्या हमकारे करते हैं जिसमें हमें दू पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारी आधर्निय राजियोगिनी डॉक्टर सवीता दीदी ओम शांती सहयोग की शक्ति बहुत बड़ी शक्ति होती हैं और वैसे भी कहते हैं कि अकेला चना भार नहीं फोर सकता तो जीवन के हर कारिये में हमें किसी ना किसी के सहयोग की जरु चाहते हैं लेकिन कई बर हमें क्या होता है कि हम दस लोगों का बोच अकेले उठाना चाहते हैं और फिर क्या होता है कि हमें वो परिणाम भी नहीं मिलता और हम पीच सफर में ठक भी जाते हैं हमें सहयोग लेनी की आदत नहीं होती तो बात हम शुरू करेंगे कि सहयोग क्य है और कब और किस समय हमें किसी को सहयोग देना चाहिए और कब सहयोग लेना चाहिए सहयोग तो कहेंगे कि सहयोग के बिना तो जीवन चली नहीं सकता है हम समाज में रहते हैं तो समाज में रहने का अर्थी है कि हम एक दो की सहयोगी बन करके ही जीवनियापन करते हैं लेकिन विशेश कर अगर हम सहयोग के शक्ति की बात करें या गुन की बात करें तो जादा तर हम कहते हैं आवश्यक्ता के समय किसी को सहयोग देना जब कोई मुश्किल में है या किसी को really हमारी मदद की जरूरत है तो हम हाजर हैं हो जाएं उनकी मदद के लिए बड़ा पुनिय माना जाता है इस बात को कि आवश्यक्ता के समय किसी के काम आना इससे बड़ा पुनिय और कोई नहीं हमानो कोई बीमार है और उसके लिए कोई نہیں है और उस समय हम उसको मदद कर देते हैं या कोई भी जैसे दुनिया में भी लोग समाज सेवा करते हैं तो कोई भूखा है उसको खिला देते हैं या कोई प्यासा है उसको पानी खिला देते हैं कुछ लोग इससे आगे अगर उनकी शमता अधिक है तो उससे अधिक भी समाज में सिवा के सहयोग की कारी करते हैं, कि वो अस्पताल ही बना देते हैं, जिसमें कि जो भी रोगी हैं वो आकर के अपना इलाज कराएं, या वो धरम शाला ही बना देते हैं, कि जो भी आने जाने वाले हैं, उनको समय पर रहने को स्थान मल जाए, या फिर वो जैसे मंदर बना देते हैं, उस स्थान की क्या जरूरत है आवशकता है, उसके आधार पर ये सहयोग करते हैं, तो जहां भी सहयोग है, ये देखने में आता है कि बड़े-बड़े कारिये सहज हो जाते हैं, इसलिए टीम वर हो जाते हैं, हम तो चीजें आसान हो जाती हैं, लेकिन ये जितना आप कहना आसान लग रहा है, कई बार मुश्किल हो जाता है, मुश्किल इसलिए हो जाता है कि अगर हमारी भावना शुद्ध नहीं है सहयोग देने की, माना हम सहयोग तो दे रहे हैं, लेकिन उसके पीछे हमारी यह पेक्षा है, हम चाहते हैं, हमने इनको सहयोग दिया है, समय आने पर यह भी मेरे को सहयोग दें, पर यह हमेषा संभव नहीं होता है, उस समय हमारे लिए सहयोग कर पाएगा, उसकी पर इस्तती जो है यह भी हो जाता है, कई बार की लोग भूली जाते हैं कि हमने उनके पर कोई हैसान किया या कोई हमने उनके लिए किया कुछ भी तो फिर बहुत दुख होता है कि हमने समय आने पर इतना किया इनके लिए और आज में ज़रूरत है तो ये मेरे लिए मतलग ये मुझे पूछते ही नहीं है, में मदद के लिए कोई नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर फिर हम सही योग जो दें, जैसे हमने कहावत सुनी हुए नेकी कर दर्यामिदा, कि हमने किया ठीक है, हमको अपना लगा फर्ज कि हमें अपना फर्ज नहीं भाना चाहिए, फिर व कोई भी हो सकते हैं, जिनको सही योग की जरूरत है, और हमने समय पर किया, लेकिन फिर हम जैसे कि उसको भूली जाएं, कि हमने इनके लिए कुछ किया, वो अगर करते हैं, अगर हमारी आवश्यक्ता के समय, तो बहुत अच्छा है, जैसे गीता भी क्या कहती है, कि निशका है, और इसके कारण कई बार लोग बहुत दुखी होते हैं, कि मेरे को सही योग नहीं मिलता है, सही योग तो क्या कई बार कॉम्पटिशन में भी आ जाते हैं, सही योग देने की बजाए, अगर वो गुन नहीं है हमारे अंदर, माना एक हल्पिंग नीचर होना एक अच्छ कि अगर हमने इनको सही योग दिया, तो ये तो आगे बढ़ जाएंगे, इनकी तो प्रोग्रेस हो जाएगी, तो फिर हम सही योग देते ही नहीं है, और सही योग देने की बजाए और ही जैसे कि उनकी टांग खीचते हैं, ऐसा भी हम कह सकते हैं, तो ये भी मान सिकता होती कई बार या किसी के प्रती इर्श्या है तो भी व्यक्ति सहयोग नहीं देना चाहता है। कि कुछ लोग जैसे जो स्लम्स में रहते हैं या असहाएं हैं और वो कर सकते हैं लेकिन जब उनको जरुत होती है तो उनको सहयोग मिल जाता है, मदद मिल जाती है तो फिर वो कभी भी खुद से कोई प्रतन नहीं करते, वो हमेशा फिर उन्हीं को ही देखते हैं तो वहाँ फ जब हम किसी को दान करते हैं, तो हमको पातर को दान देना चाहिए, यानि अगर हमें लगता है इनको हम सयोग देते हैं, मतलब हमेशा के लिए तो हम उनको उस सथी से नहीं निकाल सकते, चलो आप खाना देंगे, तो कितनी बार आप कितने दिन देंगे, किसी को वस्र देंगे तो कब तक आप किसी को वस्र दे देंगे कोई भी चीज आप दे सकते हैं तो कब तक दे सकते हैं उसके एक सीमा होगी न और जैसे कहा कि अगर हम देते ही रहते हैं तो फिर वो dependent भी हो जाते हैं कि उनको लगता है कि हमें मिल जाएगा उसकी बजाए हम उनको योगी बनाएं कि वो खुद ही अपना जीवन निर्वाहा कर सके या खुद ही अपना काम कर सके जो स्प्रिच्वालिटी सिखाती है चुश्य कि हमें किसी को भी इस तरह से नहीं देना है लेकिन उसे योगी बनाना है तो अगर हमने किसी को ग्यानदान दिया या विधियादान दिया जिसको सबसे स्रेष्ट माना जाता है मानो किसी के अंदर आपनी कोशल का विकास किया मतलब किसी को हम कोई जैसे वोकेशनल ट्रेनिंग वगरा देते हैं लोग कारी करते भी है इस तरह की जो भी अभाव ग्रस्त हैं गरीब हैं उन लोगों के लिए कुछ इस तरह के कारिकरम चलाते हैं तो यह अवर्ष्य मैं कहूंगी कि सही अर्थों में हम उनको सहयोग दे रहे हैं और यह बहुत बड़ा पुनिय का काम है कि एक बार उनका जीवन बन जाता है कई तो ऐसे होते हैं कि गरीब बच्चों को अपने धन से पढ़ाते हैं जी हाँ बहुत सब्सक्राइब अगर उनको लगता है कि भी हम दे सकते हैं तो क्यूं नहीं हम किसी का जीवन बना दे कोई-कोई तो एक-एक बच्चे को गोद भी लो लेते हैं कोई अनाध आश्रम में जाकर के भी ऐसे पच्चों को मदद करते हैं जिनका कोई भी नहीं हैं तो मतलब किसी का जीवन निर्मान करना मैं समझते हूं यह सही और तो में सबसे बड़ा पुनिय और सहयोग है और वो व्यक्तिक कभी भूलेगा नहीं उसको लेकिन और भी सहयोग की जरूरत होती है दुनिया में किवल स्थूल की बात नहीं लेकिन सुक्षम में भी मानो कोई मन से दुखी है मन से अर्शान्त है और उसके प्रती हमारे good wishes है good feelings है और वो हम बले हम दूर बैथे हैं कई बार होता है कि जरूरी नहीं है कि हम उनके पास ही है लेकिन हमें पता है कि किसी कारण से उनकी मनस्तथी आजकल ठीक नहीं है और हम दूर बैठे भी उनके प्रती पीस्फुल वाइब्रेशन सेंट करते हैं हम उसको कहेंगे कि हम उनको मनसा सहयोग दे रहे हैं अपने मन से हम उनको सहयोग दे रहे हैं तो उसका बल मिलता है, जैसे हम उसको टेलेपैथी कहते हैं, हम दूर बैठे भी किसी को ये सहयोग दे सकते हैं, यहां तक की मानों कहीं आबदा आ गई, अब जैसे भुकम पाजाता है, उसमें कितने लोगों की हानी होती है, जिसकी जान चली गई वो तो कोई बात ने, वो त समय में, तो उनको उस थूल रूप से साइता देने वाले तो बहुत होते हैं, उनके लिए वस्तर देने वाले, उनके लिए दवाईयां देने वाले, और जो भी आवशक्ता है, उनको इलिए शल्टर होम बनाने वाले, उसको हम शरार्थी, शिवर कहते हैं, उसको बहुत कर करके वो अपने अंदर वो उत्साहा, वो खुशी महसुस करें, वो तो नहीं दे पाते हैं, तो फिर अगर हम ये सहयोग करते हैं उस समय, सब तो आने पहुंश पाते हैं, तो हम दूर बैठे भी ऐसे आत्माओं के लिए भी, खास कर मेडिटेशन के समय, हम इस तरह के वाइब योगी बन सकते हैं, कहाँ बीज़ से, युद्ध होता है, तो युद्ध में भी कितना होता है, कहाँ भी, खास कर दो प्रकर्टिकाब्दा के समय ही ऐसे बहुत अधिक नुकसान होता है, उस समय जो भी हमें मालूम पढ़ता है, तो ये हमारे, अगर हम इस कत्तव ये का भी अर्शानत हैं तो फिर कहां हम किसी को इस तरह से फिर उसका दान कर पाएंगे जी जी और वो भी तो अपने ही भाई बहन है उनको फिर मुख्यधारा में लेके आना हम सब का फर्ज बन जाता है अब जैसे कई वर हम देखते हैं कि कुछ बहने ऐसे परिवारों में चली जाती ह माँ जिनकी आर्थि स्थिती जादा अच्छी नहीं हैं तो कई वर उनके परिवारों से ऐसे उमीद की जाती है कि आप हमें सहयोग करें तो एक बार वो सहयोग कर देते हैं लेकिन क्या होता है कि अब पक्षी ऐसा है करनिया पक्ष तो उंको थोड़ा सा रहता ही है मन में कि नहीं चलो हमारी जो बेटी है वो परिशानी रहनी चाहिए और हमें अगर हमें लगता है तो हमें सहयोग कर देना चाहिए तो एक दुबार वो सहयोग कर देते हैं लेकिन बहुत जादा घर हम देखते हैं बहुत सारे केस में देखते हैं कि जो वरपक्षे वो फिर उन पे नि है कि आप कितना सहयोग करें और कितना सहयोग हमें लेना चाहिए यहां भी थोड़ा सा आत्मसम्मान की बात होनी चाहिए कुछ ऐसे कि आप आप काले इस सथी जैसे बोलते हैं कि कोई इमर्जनसी है और बिना सहयोग के हमारा काम नहीं चलेगा तो वो अलग बात है कि उस सथी में हमने कोई सहयोग लिया लेकिन जैसे कि यह धन ऐसी चीज है ना कि फिर कहीं ना कहीं इंसान लालच में भी आ जाता है कि हम इन से कहते हैं और यह हमें दे देते हैं तो जब हमें कोई चीज मलती है तो फिर उसका निश्यत है कि लोग फाइदा उठाते हैं तो यह जब मान सकता है तो फिर अगर हमें ऐसा लगता है कि नहीं है हम भी तो समझ सकते हैं कि इनको कितनी आवशक्ता है या नहीं है तो अगर हमें लगता है कि ऐसी आप इनको कोई आवशक्ता और ऐसे ही यह हमसे लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर हम अपने युक्ति से मतलब जैसे भी जिस विदी से हम उसको मना कर सकते हैं, क्योंकि वहां से लिया गया धन कोई लोटाता भी नहीं है वापस, वो तो आप समीब संबंदों में कुछ लेंदेन करते हैं, तो ज्याद वो वापस करने का तो सोचते ही नहीं है, तो जैसे कि हम देखते हैं कि अगर हम बात करें प्रजाप पिता ब्रमा कुमारी विश्र विद्याले की, तो यहां भी हम देखते हैं कि जो सहयोग की भावना है, बहुत जादा है, जितने भी लोग बाहर से आते हैं, समास से, यहा आते हैं संस्था में और संस्था के जो कारे देखते हैं, तो एक एक्ट्छल में जो सहयोग होना चाहिए, वो यहां देखने को मिलता है, कि कोई किसी को कुछ कहता नहीं है, करने के लिए सब अपने आप से उकारे करते चले जाते हैं, तो यह जो इस तरह की एक आपने एक परंपरा जो बनाई है वो उसके पीछे क्या है ताकि समाज को भी एक अच्छा मैसेज जाए कि हाँ इस तरह से हमें समाज में रहना चाहिए सबसे ज़्यादा तो यह सवाल पूछते हैं कि इतना वड़ा यह विद्याले चलता है क्योंकि यह अंतराश्टी विश्व विद्याले हैं करीब एक सो चालिस देशों में इसके सेवा केंद्र हैं और यहां हैटकॉर्टर में ही हजारों का आना जाना हर ग्रूप में कई हजा कार भाई भेने यहां आती जाते हैं कि बिना कहीं जो है वो कारिये अपने आप होता रहता है मतलब पता ही नहीं चलता कि कारिये कैसे हो रहा है तो फिर यह भी पूछते हैं कि खर्चा कैसे चलता है इसका हाँ यह प्रश्न हो जाता है तो निश्यत है कि इतने जब इश्व में साथगी आ जाती है पहले जो वह बहुत वियर्थ खर्चे करते थे वो सब खर्चे उनके समाप्त हो जाते हैं तो फिर वह सोचते हैं कि जैसे हमारे जीवन में हमें मदद मिली ना ऐसे ही औरों के जीवन को में भी उसका लाब मिलना चाहिए तो वह खुद दिल से सहयोग क देना चाहता है वो यहां देते हैं तो वो सहयोग देते हैं और उस सहयोग से परमात्मा का ये कारिये बहुत सहच चलता है तो जैसे हमने कहा कि सहयोग जहां है वहां बड़े-बड़े कारिये भी सहच संभव हो जाते हैं और दूसरी यहां जो भाबना है वो परिवार की भ और भॉतूद्वार है। जो शिपबाबान से प्रमात्मा शिक्षा है। कि हम सब आत्माएं रिश्टी पर आए हैं . और रूप में पर हम सब भ्बा भाई भाई है। recording of elected kingdom Deash देश के हैं उससे कोई फरक्ट नहीं पड़ता लेकिन हम जो हैं वो एक परिवार हैं जैसे हमारी संस्कृती में भी माना गया कि वसुधयव कुटुमबकम पूरी वसुधा ये पूरा विश्व एक परिवार हैं तो फिर हम ये नहीं मानते कि ये मेरा परिवार चार दस जो मे हैं वही मेरे परिवार हैं इनको ही मुझे सहयोग देना है या जो भी इनके लिए ही मुझे करना है नहीं लेकिन पूरे विश्व की आत्माएं ही हमारा परिवार है और किसी को भी मेरे सहयोग की जरूरत है और हम दे सकते हैं तो फिर हमें सहयोग देना है कोई अपने तन से कोई मन से, कोई धन से, जैसे जो दे सकता है, कोई समय दे सकते हैं, तो अपना समय देते हैं, अपना तन लगाते हैं, यानि जो भी ऐसी सिवाएं हैं, जो कि जिसे हम स्थूल कारिये कहते हैं, तो वो कारिये के लिए अपना समय निकालते हैं, और सहयोग देते हैं, कुछ है भगवान का तो लक्षे है विश्व का परिवर्तन करना इस कल्योग को सतियोग में बदलना तो इतना बड़ा कारी है यह सब आत्माओं के सरयोग से ही संभव हो रहा है और होगा कितनी सुन्दर भावना है दिदी और मैं समझते हूँ कि जिस तरह से आपने कहा कि पूरा विश्व एक परिवार है इस भावना को लेकर आप यहां इस संस्था में रहते हैं और कितना सुन्दर तरीके से सब काम हो रहा है इतनी सुन्दर जैनकरी के लिए दिदी आपका हमाकुमारी विश्व विद्याले में सभी लोग एक परिवार की भांती रहते हैं कोई काम करकर किसी पर कोई एहसान नहीं जाता था सब सहयोग की भावना से काम कर रहे हैं उसी पर का यह विश्व पूरा हमारा एक परिवार है और जब हम परिवार में रहते हैं तो सहयोग के साथ कार्य करते हैं और वो जो कार्य चार दिन में होने वाला होता है वो दो दिन में या फिर एक दिन में हो जाता है और जब सहयोग के साथ हम सब को साथ लिकर जलते हैं तो हम सभी इकठे आगे बढ़ते हैं और जल्दी मंजिल तक पहुंच जाते हैं तो सहयोग की भावन होना चाहिए एक नई विशे के साथ फिर आपके सामने हाजिर होंगे तब तक के लिए दीजिए इजाज़त नमस्कार ओम शन्ति